भारत में एक पुलिस अफसर की कविता से एक दंगा अभियुक्त अपमानित हुआ था। इस कारण पुलिस अफसर को लिखित क्षमा मांगनी पड़ी। अगस्त 2012 म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमानों के उत्पीड़न के खिलाफ प्रदर्शन करने के लिए आज़ाद मैदान, मुंबई में सहस्रों की संख्या में प्रदर्शनकारी इकट्ठे हुए थे। शांतिपूर्ण प्रदर्शन हेतु सरकारी अनुमति ले ली गई थी। प्रदर्शन के समय नागरिकों की सुरक्षा के लिए पुलिस भी तैनात कर दी गई थी। प्रदर्शन के दौरान किसी समय भीड़ नियंत्रण से बाहर चली गई और सार्वजनिक संपत्ति की तोड़-फोड़ और गादियों की आगजनी शुरू हो गई। कुछ ने तो अठारह के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के सेनानियों के स्मरण में बनाए गए अमर जवान स्मारक पर आक्रमण कर दिया। चित्र, मिड डे दंगाइयों ने तैनात महिला पुलिस अधिकारियों पर भी आक्रमण कर दिया। उनसे छेड़छाड़ हुई और घातक हथियारों से शारीरिक हमला भी किया गया। घायल महिला पुलिस अधिकारियों ने अस्पताल में बताया कि भीड़ ने उन पर लोहे के छड़, पत्थर, हॉकी स्टिक और कील लगे लकड़ी के गदे से आक्रमण किया। स्रोत, हिंदुस्तान टाइम्स। पुलिस इन दंगाइयों पर उतनी सख्त नहीं हुई जितनी सामान्यतः होती है। यह अज्ञात है कि इस ढिलाई के पीछे ऊँचे पदों पर बैठे अफसर थे या दंगाइयों के एक खास अल्पसंख्यक समुदाय से होने के कारण सरकार का राजनीतिक दबाव। मुख्यधारा की मीडिया में छपे लेखों ने दंगाइयों के खिलाफ सख्ती नहीं करने के लिए और अनुकरणीय संयम बरतने के लिए पुलिस की वाहवाही की। स्रोत, इंडियन एक्सप्रेस नवंबर 2012। उस समय तैनात महिला अफसरों में एक, सुजाता पाटिल को बंदूकों और डंडों से लैस होने के बाद भी सख्त पुलिस कार्रवाई के अभाव के कारण हुई अराजकता और महिला पुलिसकर्मियों और शहीद स्मारक पर आक्रमण से दुख हुआ। उन्होंने इस निर्बलता को हिंदी में लिखी एक कविता के माध्यम से व्यक्त किया। इस कविता को पुलिस पत्रिका में प्रकाशित किया गया। यह कविता कुछ यूँ है। हम न समझे थे बात इतनी सी। लाठी हाथ में थी, पिस्तौल कमर पे थी, गाडियाँ फूंकी थीं, आँखें नशीली थीं, धक्का देते उनको तो वो भी जलते थे। हम न समझे थे बात इतनी सी, हौसला बुलंद था, इज़्ज़त लुट रही थी, गिराते एक एक को, क्या ज़रूरत थी इशारों की। हम न समझे थे बात इतनी सी, हिम्मत की गद्दारों ने अमर ज्योति को हाथ लगाने की, काट देते हाथ उनके तो फरियाद किसी की भी ना होती। हम न समझे थे बात इतनी सी, भूल गए वो रमजान, भूल गए वो इंसानियत, घाट उतार देते एक एक को। अरे क्या ज़रूरत थी किसी को डरने की, संगीन लाठी तो आपके ही हाथ में थी। हम ना समझे थे बात इतनी सी, हमला तो हम पे था, जनता देख रही थी, खेलते गोलियों की होली तो जरूरत ना पड़ती। नवरात्रि में रावण जलाने की, रमजान के साथ साथ दिवाली भी होती। हम ना समझे थे बात इतनी सांप को दूध पिलाकर। बात करते हैं हम भाईचारे की, ख्वाब अमर जवानों के, और जनता भी डरी डरी सी। हम ना समझे थे बात इतनी सी। सुजाता पाटिल, पुलिस निरीक्षक इस दंगे का एक आरोपी, नजर मोहम्मद सिद्दीकी, जो उस समय जमानत पर बाहर था, ने कविता लिखने वाली इस पुलिस अफसर के खिलाफ राज्य के गृह विभाग और मुंबई पुलिस कमिश्नर के यहाँ शिकायत दर्ज करवाई। उसने न सिर्फ कविता की लेखक, बल्कि कविता को प्रकाशित होने देने के लिए पुलिस प्रमुख को भी बर्खास्त करने की मांग की। देश के कई बुद्धिजीवियों ने भी इस कविता को लिखने वाली पुलिस अफसर पर ही अपनी नाराजगी दिखाई। स्रोत, Times of India, First Post, the Hindu Bollywood के प्रसिद्धों ने भी इस कविता को अल्पसंख्यकों की भावनाओं के खिलाफ घोषित कर दिया। जावेद अख्तर ने पुलिस अफसर को निकालने की मांग की और महेश भट्ट ने पुलिस की जबरन मनोवैज्ञानिक जांच की मांग की। आखिर पुलिस दंगे रोकने के लिए हिंसा की बात कैसे कर सकती है? स्रोत, ट्विटर पर जावेद अख्तर, टाइम्स ऑफ इंडिया में महेश भट्ट जनवरी 2013 उच्च पुलिस अधिकारियों, राजनेताओं और बॉलीवुड प्रसिद्धों जैसे प्रख्यात नागरिकों के दबाव में सुजाता पाटिल ने कविता लिखने के लिए लिखित क्षमा पत्र जमा किया ताकि ये परिस्थिति समाप्त हो और उसकी नौकरी बच जाए। स्रोत, फर्स्ट पोस्ट। यह अति राजनैतिक शुद्धता का मामला निम्न कारणों से है। सरकार को दंगाइयों को दंगाइयों की तरह देखना चाहिए था, न कि मजहबी अल्पसंख्यकों की तरह। जैसे किसी प्रदर्शनकारी के शांतिपूर्ण प्रदर्शन के अधिकार को समर्थन मिला, वैसे ही पुलिस अफसर की अभिव्यक्ति के अधिकार की सुरक्षा के लिए सरकार को सहारा बनना चाहिए था। कविता साफ तौर पर दंगाइयों के विरुद्ध थी, मुसलमानों के नहीं। सरकार और स्वघोषित सामाजिक कार्यकर्ताओं ने यह मान लिया कि वो दंगाई भारत के सभी मुसलमानों की भावनाओं का प्रतिनिधित्व करते हैं। उन्होंने यह भी मान लिया कि दंगाइयों के खिलाफ सख्त कार्रवाई से भारत की मुस्लिम जनता अपमानित होगी। यह कई स्तरों पर गलत है। दंगाई और आतंकवादी हिंसा के प्रवर्तक हैं और भारतीय मुसलमानों में अधिकतर उनका समर्थन नहीं करते। 2008 में मुंबई आक्रमण के बाद भारतीय मुसलमानों ने आतंकवादियों को अपने कब्रगाह में दफनाने से इनकार कर दिया था। ऐसे ही 2018 में कश्मीर आक्रमण के बाद भी भारतीय मुसलमानों ने आतंकवादियों को दफनाने से इनकार किया था। सरकार ने जब कुछ सहस्र दंगाइयों की भावनाओं को जब 20 करोड़ डेच भारतीय मुसलमानों की भावनाओं से एक कर दिया तो यहां राजनैतिक शुद्धता की अति हो गई।